Hello friends, welcome to the Success Kendra. दोस्तों, यह जो वीडियो है बिहार होमगार्ड एग्जाम के लिए हमारा फास्ट रिवीजन वीडियो का पार्ट टू है। इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन को कवर किया है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और दोस्तों, इससे पहले हम लोगों ने बिहार होमगार्ड एग्जाम के लिए सेट नंबर वन से लेकर के बारह तक को कवर किया हुआ है, तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि बिहार होमगार्ड से रिलेटेड सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ठीक उसी प्रकार के प्रश्नों को कवर करने वाले हैं जैसे कि आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। आज का पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन करंट अफेयर्स का है। प्रस्तावित सिल्वर लाइन परियोजना जो एक semi high speed rail corridor परियोजना है, किस राज्य से संबंधित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, केरल। ध्यान रखिएगा, केरल इसका सही आंसर होगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जी डबल आई 2020 में भारत का स्थान क्या है? तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानिए ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो है यह जारी कौन करता है? तो इसको जारी करता है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। और इसमें भारत का स्थान जो है अड़तालीसवां है। पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो स्विट्ज़रलैंड है। ध्यान रखिएगा, पहला स्थान भी पूछा जाता है, तो पहले स्थान पर स्विट्ज़रलैंड है, भारत का स्थान जो है वो अड़तालीसवां है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण एफ एस एस ए आई द्वारा जारी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020 के अनुसार बड़े राज्यों में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य है? तो देखिए, यहाँ बड़े राज्यों में पूछा जा रहा है, तो बड़े राज्यों में ध्यान रखिएगा गुजरात जो है पहले स्थान पर है। दूसरे स्थान की बात करें तो तमिलनाडु है, तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र है। अब हम बात करते हैं छोटे राज्यों में, तो छोटे राज्यों में गोवा प्रथम स्थान पर है, केंद्र शासित प्रदेश में चंडीगढ़ प्रथम स्थान पर है। तो बड़े राज्यों में कौन सा राज्य है? गुजरात। छोटे राज्यों में गोवा और केंद्र शासित प्रदेश में चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन है कि एशियन गेम चेंजर अवार्ड 2020 के लिए किसे चयनित किया गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एशियन गेम चेंजर अवार्ड 2020 के लिए विकास खन्ना को चयनित किया गया है। विकास खन्ना जो हैं एक मशहूर भारतीय शेफ हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फाइव है फ्रेंड्स कि 1 सितंबर 2020 को किसने अशोक लवासा के स्थान पर नए निर्वाचन आयुक्त का पदभार ग्रहण किया? तो देखिए, अशोक लवासा जो है अब एशियन डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष बन गए हैं और उनके स्थान पर निर्वाचन आयुक्त का पदभार संभाला है राजीव कुमार ने। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, मुख्य चुनाव आयुक्त, मुख्य चुनाव आयुक्त जो है वो सुनील अरोड़ा हैं।
उसके बाद छठा क्वेश्चन देखिए, छठा क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। देखिए प्रश्न है छठा कि वराकाह, वराकाह जो है परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस देश में स्थित है? तो बराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है यह संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई में है। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। फ्रेंड्स उम्मीद कर रहा हूं कि वीडियो आप सभी को पसंद आ रही है, तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कीजिए और इसे देखने के बाद शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली नहर है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ने वाली जो नहर है कौन सी नहर है? स्वेज नहर है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया है कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश यानी कि पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश जो है ये दिया था सारनाथ में। Option number C correct answer हो जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए question number eight, question number eight है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि W H O world health organisation का मुख्यालय कहाँ स्थित है? फ्रेंड्स कोरोना के चलते डब्ल्यू एच ओ काफ़ी चर्चा में रहा है, तो ध्यान दीजिए इसकी स्थापना जो है फ्रेंड्स सात अप्रैल, याद रखिएगा सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। सात अप्रैल के दिन ही विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है और इसका हेडक्वार्टर जो है फ्रेंड्स ये है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नौ नंबर प्रश्न है कि डिप्थीरिया रोग से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो देखिए फ्रेंड्स डिप्थीरिया जो है यह जीवाणु के द्वारा होता है। किसके कारण से होता है? जीवाणु के द्वारा होता है और इसमें जो है श्वास नली प्रभावित होता है। सही आंसर इसका देखिए गला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, श्वास नली को यह प्रभावित करता है और इस बीमारी में जो है ध्यान रखिएगा सांस लेने में कठिनाई होती है और दम घुटता है। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रीकांत उपन्यास के रचनाकार कौन है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान रखिएगा श्रीकांत उपन्यास के रचनाकार हैं Sarat Chandra. Option number B correct answer हो जाएगा। देवदास भी शरत चंद्र के द्वारा ही लिखी गई है, तो याद रखिएगा देवदास और श्रीकांत जो है यह शरत चंद्र के द्वारा लिखी गई है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, क्वेश्चन नंबर बारह है कि भारतीय संविधान की धारा तीन सौ सत्तर निम्नलिखित में से किससे निरूपित करती है? तो ये धारा तीन सौ सत्तर जो है फ्रेंड्स ये जो संबंधित है जम्मू एवं कश्मीर राज्य को विशेष दर्जा से संबंधित है, जो कि अब हटा लिया गया है, इसको समाप्त कर दिया गया है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, तेरह नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की किस अनुसूची का संबंध भाषाओं के साथ है? तो मैं कई बार बताया हूँ आपको, भारतीय संविधान में टोटल बारह अनुसूचियां हैं और इसमें जो आठवीं अनुसूची है इसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आठवीं अनुसूची में जो है भाषाओं का इसमें जो है विवरण है।
चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, चौदह नंबर क्वेश्चन है कि सोडा वाटर बनाने के लिए प्रयोग की जाने वाली गैस कौन सी है? तो फ्रेंड्स सोडा वाटर बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है, सी ओ टू का। इंपॉर्टेंट है, जरूर ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, मणिपुर राज्य की राजधानी कहाँ है? तो फ्रेंड्स मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किस पर है? तो देखिए फ्रेंड्स पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी जो थी ये योजना आयोग पर थी। योजना आयोग के स्थान पर अब नीति आयोग का गठन किया गया है। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। नीति आयोग का उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार हैं। नीति आयोग का सीईओ कौन है? अमिताभ कांत हैं। ध्यान रखिएगा। और फिलहाल जो है पंचवर्षीय योजना को स्थगित कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एजरा कप का संबंध किस खेल से है? तो फ्रेंड्स एजरा कप का जो संबंध है वह है पोलो से। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये पूछे जा चुके हैं प्रीवियस ईयर में। रेडियो का आविष्कार किसने किया था? तो फ्रेंड्स रेडियो का आविष्कार जो है मार्कोनी ने किया था। टेलीविज़न का आविष्कार जो है जे एल बेयर्ड ने किया था। और विद्युत जो बल्ब है उसका आविष्कार एडिसन ने किया था। चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चंडीगढ़ के रॉक गार्डन के सृजनकर्ता हैं। तो फ्रेंड्स चंडीगढ़ के रॉक गार्डन के सृजनकर्ता हैं Nek Chand Saini. Option number A हो जाएगा नेकचंद सैनी, करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोलंबिया अंतरिक्ष यान स्पेस शटल जिसमें भारतीय मूल की वैज्ञानिक कल्पना चावला गई थी, ये आपसे पूछा जा रहा है कि किस देश का। तो फ्रेंड्स कोलंबिया अंतरिक्ष शटल जो है ये किस देश का है? ये अमेरिका का है। और ये दुर्घटनाग्रस्त कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, यह दुर्घटनाग्रस्त कब हुआ था? तो एक फरवरी दो हज़ार तीन को यह दुर्घटनाग्रस्त हुआ था और इसमें छः लोगों को मृत्यु हो गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एड्स रोग में अक्षर ए का तात्पर्य क्या है? तो सबसे पहले आपको एड्स का फुल फॉर्म जानना होगा। इसका फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। एक बार मैं और रिपीट कर देता हूँ, एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम। सही आंसर हो जाएगा एक्वायर्ड, ए फॉर एक्वायर्ड हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, एड्स जो है यह विषाणु के द्वारा होने वाला रोग है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत में स्टॉक एक्सचेंजों का नियमन करने वाली बॉडी कौन सी है? तो फ्रेंड्स यह संस्था जो है यह सेबी है। ठीक है, सेबी अंग्रेजी में एस ई बी आई लिखा जाता है। इसका फुल फॉर्म मैं आपको बता देता हूँ। इसका फुल फॉर्म होता है securities and exchange board of India. इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, ध्यान रखिएगा। और प्रेजेंट में इसके अध्यक्ष कौन है? तो अजय त्यागी हैं। सेबी का हेडक्वार्टर मुंबई में है। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, उम्मीद कर रहा हूँ कि वीडियो आप सभी को पसंद आ रही है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए।
पीतल किसका मिश्र धातु है? तो पीतल जो है यह किसका मिश्र धातु है? यह तांबा और जस्ता का मिश्र धातु है। Option number C correct answer इसका हो जाएगा। 24 नंबर क्वेश्चन देखिए, ये सारे प्रश्न पिछले वर्ष पूछे जा चुके हैं। कार्बन का शुद्धतम रूप क्या है? तो फ्रेंड्स कार्बन का शुद्धतम रूप जो है यह हीरा है। ध्यान रखिएगा क्या है? हीरा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और आंसर अगर आपको पता है तो आप लोग आंसर कमेंट करके बताते चलिए। नीले लिटमस पेपर को लाल रंग में बदलता है, तो नीले लिटमस पेपर को लाल रंग में बदल जाता है अम्ल, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और लाल को नीले में कौन बदलता है? क्षार बदलता है। तो अम्ल और क्षार आपको पता होना चाहिए। पीएच स्केल पर सात से ज़्यादा जो होता है जिसका पीएच मान वो क्षार होता है, सात से जिसका कम होता है वो अम्ल होता है। सात जो होता है फ्रेंड्स वो उदासीन होता है, जैसे कि नमक है खाने वाला ये उदासीन होता है, शुद्ध जल जो होता है ये उदासीन होता है, यानी कि इसका कि पीएच मान सात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 है कि दूरदृष्टि दोष को किस लेंस के प्रयोग से ठीक की जा सकती है? तो देखिए दूरदृष्टि दोष में जो है किस लेंस का प्रयोग किया जाता है बताइए? उत्तल लेंस का। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। और निकट दृष्टि दोष एक होता है, निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग होता है? अवतल लेंस का होता है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। एक माइक्रोन बराबर होता है, तो देखिए फ्रेंड्स एक माइक्रोन जो है यह बराबर होता है zero point zero zero one M M के, यानी कि मिलीमीटर के। ऑप्शन नंबर बी जो होगा सही आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 28 है कि कोई साइकिल सवार किसी मोड़ पर घूमता है तो वह, तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर इसका हो जाएगा भीतर की ओर झुकता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। सामान्यतः कुंजी का प्रयोग दो पुर्जों के बीच खाली स्थान है गति को रोकने के लिए किया जाता है, तो ये कक्षीय गति को रोकने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा, 29 का सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीस नंबर, तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? तो फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा सोयाबीन जो है यह प्रोटीन का उच्चतम स्रोत माना जाता है और सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन जो है ये मध्य प्रदेश में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेट्रोलियम पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पेट्रोलियम पाया जाता है सेडिमेंट्री बेसिन में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय एकता परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर ध्यान रखिएगा। राष्ट्रीय एकता परिषद की अध्यक्षता जो है यह भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु के रूप में किसे जाना जाता है? क्वेश्चन बार बार यह पूछा जाता है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु के रूप में जाना जाता है गोपाल कृष्ण गोखले को।
उसके बाद चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लाख बख्श के नाम से किसको जाना जाता है? तो लाख बख्श के नाम से जो है यह जाना जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। लाख बख्श का मतलब होता है लाखों का दान करने वाला। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना की थी, ध्यान रखिएगा। और इसकी मृत्यु जो है पोलो या चौगान खेलते समय घोड़े से गिरने के कारण हो गई थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 35 देखिए, मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो फ्रेंड्स मौलिक अधिकारों का निलंबन जो है यह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जा सकती है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी राज्य का उच्चतम विधि अधिकारी कौन होता है? तो राज्य पूछा गया है तो राज्य का होता है एडवोकेट जनरल। अगर केंद्र पूछा जाए तो ये होता है अटॉर्नी जनरल, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि हितोपदेश के लेखक कौन है? तो हितोपदेश की लेखक जो हैं ये हैं नारायण पंडित। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद 38 नंबर देख लीजिए, 38 नंबर है कि बुल और बियर किससे संबंधित है? ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो बुल और बियर जो संबंधित है यह है स्टॉक एक्सचेंज से। 39 नंबर क्वेश्चन देखिए कि भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना की गई थी। तो देखिए भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, ठीक है, आईडीबीआई इसको कहा जाता है, आईडीबीआई। इसकी स्थापना कब हुई थी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आईडीबीआई की स्थापना जो है 1 जुलाई 1964 में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसका हेडक्वार्टर जो है मुंबई में है। अगला क्वेश्चन देखिए 40 नंबर क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, रैंड जो है किस देश की मुद्रा है? तो देखिए फ्रेंड्स मुद्रा से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो रैंड जो है यह दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है। ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 41 है कि पहला पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो ध्यान रखिएगा पहला पृथ्वी सम्मेलन यानी कि अर्थ समिट जो हुआ था ये उन्नीस सौ बानवे में हुआ था ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद पूछा गया है कि विश्व जनसंख्या दिवस यानी कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स वर्ल्ड पॉपुलेशन डे यानी कि विश्व जनसंख्या दिवस प्रतिवर्ष 11 जुलाई के दिन मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है कि पाली ग्रंथों में, ध्यान रखिएगा पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है? तो पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को भोजक कहा गया है। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर इसका हो जाएगा। 44 नंबर क्वेश्चन देखिए कि तेरहवीं शताब्दी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था। तो तेरहवीं शताब्दी में सेना का सर्वोच्च अधिकारी जो है ये क्या होता था? खान होता था। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 45 नंबर देखिए कि डेल्फ नामक डच नौका ने 1605 ईस्वी में कहाँ लंगर डाला था? तो डेल्फ नामक डच नौका ने 1605 ईस्वी में मसूलीपट्टनम में जो है लंगर डाला था। Option number A is the right answer. ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये भी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। गुप्त वंश के ह्रास के पश्चात उत्तर भारत के बड़े भाग का पुनर्गठन किसने किया था? तो फ्रेंड्स, गुप्त वंश के पश्चात जो उत्तर भारत के जो बड़े भाग को पुनर्गठन किया था, ये किया था हर्षवर्धन ने। हर्षवर्धन के समय में ही हेनस्वांग भारत की यात्रा किया था। ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा, हर्षवर्धन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 47 है कि भारत में गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? थोड़ी देर पहले मैंने बताया आपको कि बारह सौ छः ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर उसका हो जाएगा। निम्नलिखित घटनाओं में से देखिए कौन सी घटना जो है 1919 में घटी थी? तो 1919 में जो है इसमें से कौन सी घटना घटित हुई थी? जालियांवाला बाग हत्याकांड। आप लोग ज़रा डेट सहित कमेंट कीजिए कि जालियांवाला बाग हत्याकांड की घटना जो है कब घटित हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा 49 नंबर। 49 नंबर है कि 1916 में मद्रास में, प्रश्न को जरा ध्यान से पढ़िएगा, मद्रास में स्वशासन आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? होम रूल लीग आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो ये एनी बेसेंट थी। अगर पुणे पूछा जाता तो पुणे में किसने किया था? बाल गंगाधर तिलक ने किया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 50 है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किसने अठारह के विद्रोह का कानपुर में नेतृत्व किया था? तो कानपुर में अठारह के विद्रोह का नेतृत्व जो है नाना साहब ने किया था। कुंवर सिंह ने बिहार में किया था। रानी लक्ष्मीबाई जो हैं इन्होंने कहाँ किया था? झांसी में किया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो फ्रेंड्स, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में जो है किसने किया था? एओ ह्यूम ने किया था। तो देखिए एलन ऑक्टेवियन ह्यूम जो है इनका पूरा नाम है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 52 नंबर क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 52 है कि कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में बम्बई में डब्ल्यू सी बनर्जी यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था। याद रखिएगा, ये भी प्रश्न एक तरह से बन सकता है। उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो फ्रेंड्स देखिए अठारह सौ पचासी में कांग्रेस का पहला अधिवेशन बम्बई में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी के द्वारा किया गया था और उस समय वायसराय था भारत का लॉर्ड डफरिन, और इसी के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी अठारह सौ पचासी में, तो ध्यान रखना आपको। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी, ध्यान रखिएगा। उस समय के उसके उद्देश्यों में से कौन सी बात सम्मिलित नहीं थी? तो देखिए उस समय कोई भी बात सम्मिलित नहीं थी, ना ही द्विराष्ट्र सिद्धांत सम्मिलित था मुस्लिम लीग के सिद्धांत में, ना ही जो है भारत का सांप्रदायिक विभाजन था और ना ही पाकिस्तान का मांग था। तो उपर्युक्त सभी इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद 54 नंबर देखिए कि संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है।
काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो यह है आर्टिकल 29 में, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि संविधान के किन अनुच्छेदों में मौलिक अधिकारों का वर्णन है। तो मौलिक अधिकार जो है संविधान के भाग 3 में है, अनुच्छेद 12 से लेकर के 35 तक में टोटल 6 मौलिक अधिकार हैं और इसे संयुक्त राज्य अमेरिका से ग्रहण किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन जो है यौगिक कौन सा है इसमें से? तो यौगिक जो है इसमें से कौन सा है फ्रेंड्स बताइए, सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अमोनिया जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ध्यान रखिएगा अमोनिया हो जाएगा। वायु क्या है? वायु मिश्रण है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 57 है, पीलिया किस अंग का रोग है? तो फ्रेंड्स देखिए पीलिया जो है यह यकृत को प्रभावित करता है, ऑप्शन नंबर बी जो है सही आंसर हो जाएगा, पीलिया, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन मिलान करने वाला है, एक तरफ जो है पुस्तक लिखा गया और दूसरी तरफ उनके लेखक लिखे गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स सुटेबल बॉय किसने लिखा है? विक्रम सेठ ने लिखा है। ट्रेजर आइलैंड किसने लिखा है? तो आर एल स्टीवेंसन ने लिखा है। शाहनामा किसने लिखा है? तो फिरदौसी ने लिखा है। राजतरंगिणी कलहन ने लिखा है। तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यहाँ पे आप लोग मिला लीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, वित्त आयोग है एक। तो देखिए फ्रेंड्स वित्त आयोग जो है एक संवैधानिक संस्था है। वित्त आयोग के गठन का प्रावधान जो है आर्टिकल 280 में है और इसके गठन का अधिकार जो है भारत के राष्ट्रपति के पास है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 60 देखिएगा, शिक्षा और वन संविधान के किस सूची के अंतर्गत आते हैं? तो तीन सूची है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो शिक्षा और वन जो है यह समवर्ती सूची का विषय है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए इकसठ नंबर क्वेश्चन कि उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम मानव कौन था? तो फ्रेंड्स उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव दोनों ध्यान रखिएगा। उत्तरी ध्रुव पर रॉबर्ट पियरी सबसे पहले पहुंचे थे और दक्षिणी ध्रुव पर जो है आप कमेंट करके बताइए, इस ऑप्शन में उस व्यक्ति का भी नाम दिया हुआ है, तो कमेंट करके आप बताइए फटाफट। बासठ नंबर देखिए, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स यह जो स्थित है यह वाराणसी में है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने टोटल बासठ प्रश्नों को कवर किया है, आप कमेंट करके बताइए कि इनमें से कितने का उत्तर आपने स्वयं दिया है। उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी। इससे पहले वाला फास्ट रिवीजन का पार्ट वन देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.